वेलकम बैक आट्रेडर्स फामिली, आज हम लाएं हमारे नई यूजर्स के लिए खुश खबरी, जिसे जानने के बाद आप जीत सकते हैं धेरो कैश बैक और बोनस कूपन्स, तो जो यूजर्स है नए और जिनोंने अपना काउंट अभी तक रजिस्टर नहीं किया है, तो ज जल से जल जाकर करें अपना काउंट रजिस्टर और रजिस्टर करने के बाद चेक करें माई कूपन पेज, और पाई अपने नए यूजर बोनस कूपन्स जीतने का मौका, और साथ ही साथ इन कूपन्स के इस्तमाल से आप जीत सकते हैं बैलन्स, ताट विल हिल्प यू हेलो और नमस्कार, आशा करते हैं आप सभी अच्छे होंगे, स्वागत है आप सभी का बी टी सी दाना के मार्केट पॉड़कास्ट में, मैं हूँ विशाका कुंद्रा, और आज है सोमवार, तारीक 28 वरवरी दो हसार बाईस, तो चलिए शुरू करते हैं आज के मार्केट GMD 5.5 पर सोमवार के मार्केट अप्डेट पाच बीस पर जापान के लिए दो अप्डेट जनवरी में मासे को दियोगे खुतपादन और जनवरी में वार्शिक खुद्र बिक्री साड़े दस पजी जापान के लिए एक और अपडेट जनवरी में वार्षिक आवास की शुरुआत उन्निस पर यूएस के लिए तीन अपडेट्स जनवरी में आटोमोटिव को चोड़कर मासिक खुदरा विक्री जनवरी में गुट स्ट्रेट बैलन्स जनवरी में मासिक धोक माल सुची उन्निस पर कैनेडा के लिए एक अपडेट्स चोटीति माई में चालो खाता बीस पंद्रा पर यूएस के लिए परवरी में शिकागो पीमाई एक्किस पर यूएस के लिए फरवरी में डॉल्स फेड मनुफाक्चरिंग इंडेक्स अगले दिन साड़े पाच पर यूएस के लिए राश्ट्रपती बाइडन स्टेट आप दे यूनियन स्पीच आईए जानते हैं यूएस शिकागो पर्चीजिंग मैनेजर्स इंडेक्स मेहधपूर क्यों हैं? शिकागो पर्चीजिंग मैनेजर्स इंडेक्स शिकागो छेतर में भी निर्मान छेतर के आर्थिक स्वास्ते को निर्धारित करता है पचास से उपर का पढ़ना भी निर्मान शेत्र के विस्तार का संकेत देता है नीचे पढ़ने से संकूचन का संकेत मिलता है शिकागो PMI ISM निर्मान PMI के पूर्वनुमान में कुछ मदद कर सकता है अपेक्षा से अधिक रीडिंग को UST के लिए सकारात्मक या बुलिश के रूप में लिया जाना चाहिए जबकि अपेक्षा से कम रीडिंग को UST के लिए नकारात्मक या मंदी के रूप में लिया जाना चाहिए को मिलती रहे और हम से जुनने के लिए आप हमें जॉइन कर सकते हैं हमारे टेलिग्राम चानल पर और साथी फॉलो कर सकते हैं हमारे ट्यूडेर पेज पर जहां आपको मिलेगी ट्रेडिंग से जुड़ी हर जानकारी को और चेक आप देस्टिप्टिन बॉक्स